Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, smoothening एंड keratin करवाने के बाद जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम हमें फेस करनी पड़ती है वो है hairfall. Instant hairfall होना स्टार्ट हो जाता है जैसे ही हम smoothening करवाते हैं या फिर keratin करवाते हैं, कोई भी केमिकल ट्रीटमेंट अपने बालों पर करवाते हैं तो इंस्टेंट हमारे बालों में इतना ज़्यादा हमें hairfall होने लग जाता है, जड़ से बाल टूटने शुरू हो जाते हैं, बाल कमज़ोर हो जाते हैं, बेजान हो जाते हैं, रफ़ हो जाते हैं। तो गाइज़, अगर आपने smoothening या keratin करवाई है और आपके साथ भी ऐसी कोई प्रॉब्लम हुई है तो आज की वीडियो ज़रूर देखें। आज की वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसी बातें शेयर करूंगी जिससे कि आप, आपका जो hairfall है वो कम हो सकता है, ख़त्म हो सकता है। मुझे smoothening प्लस keratin करवाए हुए वन ईयर हो चुका है, एक साल हो चुका है। आफ्टर वन ईयर मैं अपना जो भी मैंने प्रॉब्लम फेस की है और किस तरह से मैंने hairfall को कम किया है, hairfall को ख़त्म किया, वो सभी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो चलिए गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले तो ना आपको पानी लेना है और उसमें मेथी दाने को उबालना है। कुछ देर के लिए आपको इसे आ, मतलब आ, ऐसे ही छोड़ देना है, फिर इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। बाद में आपको इसे किसी भी स्प्रे बॉटल में डाल लेना है। ये इतना अच्छा नुस्खा है, घरेलू नुस्खा है, जिससे कि hairfall काफ़ी ज़्यादा कम होता है। और आफ्टर smoothening keratin भी आप ये वाला जो नुस्खा है ना, इसे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। ज़रूर इससे आपको फ़ायदा ही होगा, कोई भी किसी भी तरह का नुकसान नहीं होगा। मेथी दाना हमारे बालों के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो गाइज़, जो ये हमने टोनर तैयार किया ना, इसे आप शैम्पू में मिक्स करके भी यूज़ कर सकते हैं। जो आप शैम्पू यूज़ करते हैं उसमें आप ये वाला जो टोनर है थोड़ा सा मिक्स कीजिए और अच्छी तरह से अपने बालों पर शैम्पू कीजिए, तो आपको जो ये हमने टोनर तैयार किया इसके फ़ायदे भी साथ में मिलेंगे। इसके अलावा गाइज़, आप एलोवेरा का यूज़ ज़रूर करें। आप चाहे तो एलोवेरा स्प्रे जो आती है उसका यूज़ कर सकते हैं, या फिर डायरेक्ट आप एलोवेरा लेके अपने बालों पर लगा सकते हैं। इसे थर्टी मिनट्स के लिए लगा रहने दे। इसके बाद आप हेयर वॉश कर लीजिए। घर पर ही मैं कुछ ना कुछ ऐसा करती रही हूँ जिस व, जिसकी वजह से ना hairfall काफ़ी कम हुआ है। मुझे भी hairfall काफ़ी स्टार्ट हो गया था, तो मैंने घरेलू नुस्खे ही किए हैं, कोई मैंने महंगे प्रोडक्ट का यूज़ नहीं किया है। तो इस तरह से एलोवेरा को ना आप हाथ में लेके अच्छी तरह से मसाज भी कर सकते हैं, या फिर आप डायरेक्ट एलोवेरा का यूज़ भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप एलोवेरा को पानी में उबालकर उस पानी को स्प्रे बॉटल में डालकर आप उससे अच्छी तरह से अपने बालों पर स्प्रे करें। सारे बालों, लेंथ एंड स्कैल्प पर आपको वो स्प्रे लगानी है, उससे भी hairfall काफ़ी ज़्यादा कम होगा। एलोवेरा हमारे बालों के लिए, हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो मैंने आफ्टर smoothening एलोवेरा का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया है, मैंने दही का बहुत यूज़ किया है, मैंने अंडे का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया है, जिसकी वजह से मेरा hairfall काफ़ी ज़्यादा कम हुआ है। अगर हम महंगे प्रोडक्ट यूज़ करेंगे ना, उससे सिर्फ हमें एक दो दिन के लिए ही फ़र्क पड़ेगा। जब वो हम प्रोडक्ट यूज़ करने बंद कर देंगे फिर से hairfall होना स्टार्ट हो जाता है।
तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि पानी में एलोवेरा उबाल कर आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आपको आफ्टर smoothening एंड keratin आपको ऑयलिंग ज़रूर करनी है। ऑयलिंग को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। मैं हमेशा अपने बालों पर ऑयलिंग करके रखती हूँ। जब कभी मुझे कहीं फंक्शन में जाना हो, कभी कोई पार्टी में जाना हो, तो मैं अपने बालों पर, बालों को ओपन रखती हूँ, बट घर आकर फिर से मैं ऑयलिंग कर लेती हूँ। बहुत ज़्यादा मैं अपने बालों को ड्राई या रफ़ नहीं रखती हूँ, ड्राई या खुला नहीं रखती हूँ। इसके इसके अलावा जब आपको किचन में कोई काम करना है ना, तो आप ब्रेड बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हर टाइम आपको अपने बालों को ओपन रखना है, खुला रखना है। इससे भी काफ़ी ज़्यादा hairfall होना स्टार्ट हो जाता है। कुछ कुछ टाइम के लिए ऑयलिंग करके आप लूज़ ब्रेड बना सकते हैं। तो गाइज़ इसके अलावा ना आप हिबिकस जो फ्लावर होता है ना, इसे ऑयल में इस तरह से गर्म करके ये वाला ऑयल अगर आप अपने बालों पर लगाएंगे ना, तो आपके बालों में जितनी भी प्रॉब्लम है ना आपको हेयर से रिलेटेड, वो सभी प्रॉब्लम आपकी ख़त्म हो जाएंगी। आपके बालों को कोई भी किसी भी तरह का नुकसान नहीं होगा। हिबिकस भी हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो ये सारे मैंने आपको घरेलू नुस्खे ही बताए हैं, जिसमें आप टोनर यूज़ कर सकते हैं, ऑयलिंग अपने बालों पर कर सकते हैं, एलोवेरा का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अपने बालों पर दही ज़रूर लगाएं या फिर आप अंडे का कोई अच्छा पैक बनाकर भी लगा सकते हैं। इन सभी चीज़ों के यूज़ से आपके hairfall काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगा। मेरा मानना ये है कि hairfall बिल्कुल ख़त्म ही हो जाएगा। तो गाइज़ अगर आप अंडे का पैक बनाना चाहते हैं ना, तो इसके लिए सिर्फ इसको, इसका आपको वाइट वाला पार्ट लेना है, दो अंडे आपको लेने हैं। इसमें आपको आलमंड ऑयल ऐड करना है। इसके अलावा आप इसमें एलोवेरा का यूज़ भी कर सकते हैं। मैंने अंडे का, अंडे में आलमंड ऑयल का यूज़ किया है और इसे अच्छी तरह से विस्कर की हेल्प से आपको हिलाना है जब तक कि इसका कलर बिल्कुल चेंज नहीं हो जाता। आलमंड ऑयल के कुछ ड्रॉप्स ही आपको इसमें ऐड करनी है। इस पैक के यूज़ से आपके बालों में इंस्टेंट शाइन ऐड होगी, आपके बाल इतने ज़्यादा स्मूथ, सिल्की, सॉफ्ट हो जाएंगे, बालों में बिल्कुल भी टेंगल्स नहीं पड़ेंगे। अगर टेंगल्स नहीं पड़ेंगे तो hairfall नहीं होगा। इस पैक का यूज़ आप वीक में एक बार ज़रूर करें। मैं पक्का आपको बताती हूँ कि अगर आप ये वाला पैक लगा लेंगे ना, तो आपके बिल्कुल भी बाल नहीं झड़ेंगे, बल्कि आपके बाल और ज़्यादा सॉफ्ट एंड सिल्की हो जाएंगे। तो गाइज़ मुझे smoothening प्लस keratin करवाए हुए वन ही वन ईयर हो चुका है। तो अभी भी आप मेरे बालों की लुक देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा सुंदर है। अभी भी मेरे बाल काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेट है, मेरे बालों में बेंड बिल्कुल भी नहीं पड़ा है। इसका कारण यही है कि मैंने अपने बालों की अच्छी केयर की है। hairfall स्टार्टिंग में मुझे भी काफ़ी ज़्यादा हुआ था, बट इन सभी चीज़ों के यूज़ से मैंने अपने hairfall को काफ़ी ज़्यादा कम किया है। और अभी तक मेरी smoothening बिल्कुल वैसे ही है, मैंने दोबारा smoothening नहीं करवाई है। कई लोगों की smoothening काफ़ी काफ़ी जल्दी ख़त्म हो जाती है, काफ़ी जल्दी ख़राब हो जाती है। इसका कारण यही है कि आप अपने बालों की केयर नहीं करते हैं। आफ्टर smoothening प्लस keratin भी हमें अपने बालों की बहुत अच्छी केयर करनी पड़ेगी। घरेलू नुस्खे आप ज़रूर ट्राई कीजिए, जो जो मैंने आपको बताया पैक अपने बालों पर ज़रूर लगाएँ। इसके अलावा ऑयलिंग अपने बालों पर ज़रूर करें, अपने बालों पर ब्रेड बनाकर रखें कभी-कभी बीच में। इसके अलावा आपको अच्छे वाले प्रोडक्ट भी यूज़ करने हैं, जैसे कि shampoo and conditioner. Hope guys आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दो, चैनल को कर दे सब्सक्राइब। Thanks for watching.